मोहाली दे पेंड जांडपूर दे वेच परवासी मजदूरां ते पबंदी दी गल सामने आई है जिस दे वेच कई चीज़ां दा जिकर कीता गया है कि रात नू नो वजे तो बाद परवासी मजदूर कीते भी नहीं जा सकंड़े इस तो इलावा वैरिफकेशन जड़ी है ज जुरूर इकठे होए ने क्योंकि यादे तर्वेच परवासी पाइचारे दे लोग रंदेने तो इकठे होए ने उना दे वलो इस गालनू लेके जड़ा रोश जुरूर भ्यक्त कीता जा रहे है और क्या जा रहे है कि आजेहा कोई भी कनून नहीं पास होया है जिस दे ना जाल की किसे भी इलाके दे विच जड़ी है पबंदी लगाई जावे ता सब तो पहला सी गाल बात भी करांगे क्यों कि लुदे आना दे विच वड़ी गिंती दे विच परवासी पाइचारे दे लोग रंदेने शुकला जी कितना किते जैसरी के दे नाल पबंदी शुदा जो कि एथे तुसी देखो साड़े लाके विच आके हर तरम दे लोग और हर तरम नुमन नाले लोग वदिया सांच पाके रहने तो इता अनपड़ लोकां दा काम है जड़े मते मुते पास करी जांदे यह देश दा मुदा है एनू कोई होर नहीं पास कर सकता कोई पंचैत नहीं पास कर सकती है जड़े मुदे ने यह ता बस एक दूजे नू लडान दा जड़ा काम है गरम ख्यालियां दा काम है वो कर रहे ने है एक पेंट जंड़ पूर दा जड़ा मुदा समने हैं महाली दे नजदी को दे विच पान गुटका वैरिफकेशन ता उनना ने क्या कि नू बचे तो बाद कोई बाहर नेनकल पावेगा अगर कोई ओथे में सेपनिंग होंदी है कुछ होंद और मकान मालक जिम्मेबार होवेगा नसला नहीं क्वराब होन दियां पर जरूरी है नशा बांद होना चाहिए जरूरी है नसला घराब हो रहे हैं चिटे नाड ओ क आपा काम करिये रालके काम करिये वदिया काम करिये आओ साधे नाड़ पेंट दिया पंचेता और सरपांचावे पोड़सावे ताए मुद्दा जड़ा है सुड़ सकता है बाकि ठीक है पान गुटका बांद होना चाहिए नशादा कोई भी नीचेंगा हैगा अपा इनू नहीं केर दे उनना केर के सवाल पुछो जोड़ो भी देखो एक छोटे वंदेनो टार्गेट कर ले जाना या किसे समधाय नू टार्गेट कर ले जाना उते अपनी राजनिती चमका के अगला अगला अपने करेवड़ जाना तो देश दा महाल जड़ा है खराब हो जानता ह जमीन करीददन लेके भी सामने आरहा है अगर जमीन करीद दे आता हो कमरा नहीं कोई बना सकते देखो जी अपने उस देश चे रहने हाँ जो सविधान लेखा जो अमबेटकर जी ने समधान लेखा उदे विच सारे नू बराबर दा दिकार मिले ते एक देश सब्दा हाँ जेरे कुछ अधिकार रोके गए ने वो जंगलात मैके में रोके गए या पहाडी शेतर ने वो ते हरे के जिगा रोक दा क्योंकि ने उसनों अग्ये करके तुसी डिफेंड करो नहीं साधिया स्टेट ना जीवी तुसी रोको एक गलता जमीन खरीदन दा सबनों अधि सब्दा ते इसलिए किसे दी कोई रोक डोक गलता यह नहीं होनी चाहिए क्योंकि देखो असी उस मौलक पंजाब जो एठे हैं जिते दी बाणी कहने दिया वलला नूर पाया कुदरत दे सब बंदे एक नूर ते सब जब जब जाको पलेको मन दे ते जेकर असी इस गलते व सबस्क्राज़ाब कर assumptions का फेरे लोक पंजाब करा फेरे लिए मर गढ़ा सारा पंजाब्शी हो एकुजब से नार्मल इंसान और पैंदा होता जैकर कानेड़ा जाकर कनेड़ी cœन県 हो सगए इसे बीबरड कुई पंजाब हाई शुकला जी कि नोव जेदा समाज जड़ा कीता गया कि नोव ज़े तो बाद बाहर ना निकले जावे लगदा किते ना किते क्राइम लेके उन्हाने जिकर कीता देखो क्राइम रोकना आस्ते पुर्सकोले नफरीयां होनी है चाहिए ज़ेदा सब्जी मंडी लगांदा है मंड सरकार दे सकती जरूरी है जी पबंदियां ते तो अड़ा की कहना जी तुसी के में देख दियो हूँ आज पाई चारा ही कठा होया रोज व्यक्त कार रहे हो कितना किते सरकार अग्ये गोहार लगा रहे हैं यह जो पबंदी लगाई जा रही है घलत है शरासर ना जाज है को को कि हमारे में मजदूर के एरिया है इलाका मजदूर का है जो हमारे कोई विभाई मजदूरी करने जाता है और 9 तो 8 बज़े काम करके आता है और कम से कम 4 या 5 किलमट दूर से उसको आना होता अपने घर आते है तो उसको 9 दस बज जाता है यह ऐसी पबंदी 9 वजे ता जो जिनका काम दुकानदारी है अपनी वो तो 9 बज़े बंद करके आ सकते हैं जो बंदे 9 बज़े शुटी करेंगे और उनको 10 किलमेट दूर चलके आना है और कैसे अपने घर पहुचेंगे बज़े ने आके वसेने और कितने कदे रोष तुसी जाहर करें हैं 있어 सारे इसे लाके बिचे से लोगноз कि यहां कर रृज़े को बढ़ाया है ऐसा नहीं कि हमारे जबाए बिकास करके आपना रruज़गार बढ़ाय कमपनी भी आraf игрो अगे बढ़ाया है weekend तो इसमें बड़ी योगदान रहा है हमारे प्रवाजियों सब दहना बहुत गरत उच्ट नहीं है क्योंकि सभी साथ ही एक बराबरी होते हैं मेहनत करने वाले मजदूरी भी साथी हैं बाई भी हैं और एक मालक में बड़े भाई चोटे भाई कोई अंतर नहीं होना चाहिए इसलिए हमारे देश का भी कास एक होना चाहिए कि समय देऊं जी तुसी एज एक नागरिक तुसी किने समय तो लोजे आना चाह रहे हैं सर मेरी पैदाइसी यहीं की है मेरे फादर जी सन बहात्तर में यहां आ गये थे चब पंजाब कहीं कहीं पे था मैं एक बात कहना चाहत हो कि जैसे प्रवासियों को लेके मुद्दा चल रहा है टाइम में रखी गई है नौ बजे जितनी भी बड़ी फर्में है उनकी जो ड्यूटी का टाइम है छे से दो दो से दस दस बजे वरकर साड़े नौ बजे घर से निकलता तो दस बजे वहां पहुंसता है और दस बज करता तो 11 बेर पहुंसता है कहीं साड़ी ग्यारा भी पहुंसता है किलोमेटर के साब से वहां पर जो पावंदी लगाना वह थोड़ा सा गलत है और मैं बात और आपको कह देना चाहता हूं जो पंजाब की इंडस्टी है उसमें हमारे जूपी बिहार के लोगों की इंडस् गौर्मेंट दा फैंसला नहीं है जिस तरीके ना रहे है सामने कुछ पिंडा दे विच मते पाई जा रहे ने जिमें एक मुहाली दा जिकर कीता है कि मुहाली दा पिंडा उथे एक मते दी गाल आ रही है कि उथे पाया गया जैसे कि आपको पता ही होगा कि यह सरकार जो है यह आप माath सोची कि पिंडो का लोग का अपना ऑपिणियन है ऐसा कुछ नहीं यह आम आदमी की पार्टी का उपिणियन है उन लोगों ने लोगों के दिमाग में भर दिया कि परवासी लोगा यहाँ पे लूट पार्ट करते है यह गंदे ह्या माइने में देखा जाए त किसे मंत्री नो कोई गाल बात कीती जावेगी तो डेवलों कि जिस तरीके ना तुसी पहला वी एका वाज चुकी सी देखो बिल्कुल गल कीती जाएगी आसे बिटु सावना भी गल करांगे साधे संपरक्चे मनोज तिवारी जो की दिल्ली विच रह रहने रवी किशन शुक क्योंकि देश दा मुद्धा है दूसरी गल एदे विचे जिड़े डीएसपी साव ने तरमवीर सिंग मुला पुर्तु उनना ने कहा जिसानू को ऐसी शिकायत आएगी जिड़ा की कनून ते अमन नू जिड़ा खत्रा हो सकता है पाई चारक सांज विगड सकती है वेसी हो देते कारवाई भी करांगे दूसरी गल जी ओ इतना करन लग जानगे पिंट दिया सथा चे बैठके फैसले लें लग जानगे ते साधी कम्यूटी जादा है फिर असी पड़े लिखे लोग का मैनत कश लोग का असी देश नों मैं खो देते जम्मिया पढ़या मैं पंजाब आप पढ़या मैं पंजाबी हैं असी नों अपनी स्टेट लोगे वदा हमांगे ऐसे काम करांगे जी देनाल साथ टीस्ट दा नाम रोशन होगे लेकर कितना किते हो आबाद चुक्रेने की कि लगतार क्राइम बाद रहा इसकार काम है सरकार काम है तो पुलिस दा काम है जब अगर किनी फेलियर है तुसी यूपी दे विच ले लो मैं यूपी ना तुलना करदा पंजया दियो थे क्राइम हुंदा पंच मिन्ट दे विच दे रियक्शन हुंदा है बुल्डोचर चलदा है कि नहीं चलदा अपरादियां विच खौफ है कि नहीं है महिलावां 11 बज़े करता जी जूपी बिहार वाले क्रिमिनल ने कालनों के से होर समदा आएदा कोई गल्त काम कार देंदा है तुसी ओनों भी क्या दोंगे तोड़न दा का मैं नहीं करना चाहिएदा है